Hello friends, welcome to GatesMasher आज की इस वीडियो में हम discuss करने जा रहे हैं Slabers of Artificial Intelligence और यह Slabers हम discuss कर रहे हैं specially for NTA Net exam लेकिन अगर आप अपने college या university level के exam के लिए भी prepare कर रहे हैं तो Artificial Intelligence का mostly Slabers जो है वो same ही रहता है लेकिन अगर हम NTA Net के exam की बात करें तो already उन्होंने और इस वीडियो को बनाने का main motive क्या है क्योंकि जब Slabers already available है each and every point is already given तो इस वीडियो का आपको क्या benefit है तो होता क्या है जब भी मैं Slabers की वीडियो बनाता हूँ इससे पहले मैंने DBMS का Slabers बनाया था Networks का Slabers है Operating System का Slabers बनाया था specially for NTA Net exam and Gate exam और उसका link जो है मैंने description box में डाला हूँ है तो आप प्लीज एक बर उसको भी चेक कर लीजिए उसमें भी मैंने एक ही point यहां पे बोला था कि जब भी आप competitive exam की त्यारी कर रहे हैं तो hard work और smart work जो है वो आज के time पे करना बहुत ही जूरी है जितने भी toppers हैं अगर आप उनका interview देखिए जितने भी लोगों ने qualify किया है exam तो वो जनली हमेशा hard work और smart work दोनों से ही काम करते हैं तो hard work तो obviously आपको करना है लेकिन smart work strategy कैसे बनानी है वो हम लोग जो है आपकी help कर रहे हैं तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताना चाता हूँ कि यह syllabus जो है मैंने main topics direct syllabus से ही उठाए है लेकिन यहाँ पे strategy हमने क्या बनानी है strategy बना रहे हैं कि जितने भी question अब तक आए हुए है artificial intelligence में से उसके basis पे हम priority decide करेंगे कि कौन से हैं हैं जिनकी priority सबसे ज़ाद है मतलब आपको किसी भी हालत में उन topics को छोड़के नहीं जाना करके ही जाना है दूसरा point क्या होता है कि कई बर क्या होता है students या तो artificial intelligence particular subject में mastery होती है मतलब काफी उनको interested subject लगता है अपने end पे वो अच्छे से पढ़ते हैं लेकिन maximum क्या होता है students मतलब उनको यह होता है कि एक बर exam के लिए हम त्यारी कर लें या exam में क्या क्या आता है उसके according हम त्यारी करें तो जब हम book purchase करते है standard book जो है artificial intelligence के लिए rich and knight की जो standard book हम follow करते है that is rich and knight author by the rich and knight लेकिन Indian author भी है like सरोज कौशिक है उनकी अगर आप book फोई follow करते है तो वो भी जो है उसमें भी आपको content जो है वो same ही मिलेगा और easy language में आपको content मिलेगा लेकिन इसमें जो content की language है वो थोड़ी सी आपको tough लगेगी लेकिन obviously बात है अगर time में अगर आप त्यारी कर रहे हैं तो आप एकदम से book देखके तो definitely आपको demotivation ही होता है कि यह इतनी book हम कैसे follow करें मैंनों कैसे हम subjects को कैसे सारे topics को cover करें तो यहाँ पे मैं अपने पूरे analysis से यहीं बताने लगा हूँ कि कौन कौन से ऐसे topics हैं जिनको आपको definitely करके जाना है और कितनी depth तक करके जाना है एक होता है कि हम पूरी deep में उसको कर रहे हैं लेकिन अगर आपके पास sufficient time है तो आप definitely करें क्योंकि आपकी knowledge इससे बढ़ेगी और knowledge अभी बढ़ेगी कि जब तक आप deep उसमें जाएंगे तो deep learning का concept भी यही कहता है कि आप उपर उपर से learning नहीं पूरा उस concept को deep में करें लेकिन अगर आप deep में करना चाहते तो आपके पास sufficient time होना चाहिए तो यह syllabus जो है यह video उनके लिए भी फाइदमन्द है लेकिन उनके लिए जिन्होंने कम time में उस subject को prepare करना है तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ पहला जो topic है approach to AI approach to artificial intelligence यह syllabus जो है यह जो broad topics है यह broad topics मैंने उनके syllabus के according ही डाले है और अगर आप book भी follow करते हो Richard Knight की या की तो उसमें भी आपको topics जो है वो इस तरीके से unit wise ही मिलेंगे तो अगर approach to AI की बात करें तो this is the most important most important मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि हर बार आपको इस unit में से question मिलेगा ही मिलेगा और कौन से topic है सबसे पहला topic है heuristic search heuristic search में यहाँ पर हम बात करते हैं A star, AO star, best first यह specially algorithm की बात करते हैं उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर game playing की game playing में हम बात करते हैं यहाँ पर minimax algorithm की specially और इसके लावा हमरे पास है alpha, beta, cut off यह main topics हैं यहाँ पर इन topics को आपको करके ही जाना है और साथ की साथ यहाँ पर constraint satisfaction के topics भी आ जाते हैं जहाँ पर crypt analysis का यहाँ पर use करते हैं और इसमें छोटा सा point महर बता रहता हूं DFS और BFS although data structure में भी हम discuss करते हैं what is DFS, what is BFS technique लेकिन यह जितने भी algorithm है AO, A star, AO star best first, hill climbing इनके बारे में आपको detail में पता होना चाहिए कि यह कैसे काम करते हैं और इनके उपर कौन-कौन से question आया है उन questions को आप एक बार definitely करके जाएं और question के point of view से भी मैं बता देता हूं हमारा इस channel का main motive क्या है हम इस channel के तुरू एक तो syllabus content जो है वो students का best दरीके से cover करवा रहे हैं दूसरा assignments assignments में भी हम वही question डाल रहे हैं जो most expected question है तो आपको यहाँ पे content भी त्यार करने और इस content के basis पे question जो है वो question भी करने हैं तो questions का already हमने assignments के link मैंने description box में डालने हुए हैं तो आप वो assignment भी जुरू चेक करें उसको हमने calculation में कैसे लेके आना है वो आपको obviously question करने के बाद ही पता लगेगा तो सबसे पहला point जो मैं यहाँ पे 3 star इसलिए दे रहा हूँ this is the most important topic in the artificial intelligence दूसरा most important topic यहाँ पे मैं देना चाहता हूँ fuzzy set को इसको भी मैं 3 star दूंगा because इसमें से भी आपको हर साल question जो है वो मिलेगा ही मिलेगा और same pattern के ही question है मतलब अगर या तो A star है या A star है या best first है या फिर आपको DFS और BFS के उपर similar kind of question मिलेंगे कभी theory question है या कभी थोड़े बहुत उनके graph से related question है ऐसी fuzzy set में बात करें तो creeps यहां पर हमारे पास जो creeps और fuzzy sets related question है या फिर alpha cut or operation union intersection minus operation इनके उपर question आपको सबसे ज़्यादा मिलेंगे तो यह बड़े ही logical question है इनको आप अगर एक एक बार करें तो definitely आपको पता लग जाएगी कैसे इनको solve करना है तो यह आपको नहीं करके जाना यह भी most important में ही है लेकिन comparative to the number of question asked कितने question पूछे गए है उसके basis पे हम इसको 2 star दे रहे हैं मतलब artificial neural network यहां पर हमारे पास है neural network और genetic algorithm और इसके साथ-साथ यहां पर हमारे पास है single multi-layer feed-forward network recordant में हमारे पास hope field network है और machine learning का concept machine learning में हम जनली बात करते है supervised unsupervised learning के बारे में तो यह learning strategies जो है आपको पता होनी चाहिए कि strategies में कैसे कैसे हम जो theoretical ही है में लिए topic जो है वो theory related ही है इसके बाद मैं यहां पर बताना चाहता हूं कि यह जैसे knowledge knowledge representation knowledge representation planning NLP multi-agent multi-agent को भी मैं again double star देना चाहता हूं क्यूंकि आपको multi-agent में types of agents related and उनकी properties कि वो agent जो है like current history को use करते है past history को use करते है क्या वो कैसे काम करते है उससे related आपको question मिलेंगे और बहुत ही simple level के question ही आपे मिलेंगे लेकिन इसके लावा knowledge representation NLP planning इनको मैं एक-एक star दे रहा हूं मतलब कहने का क्या है कि comparative to इन सब के number of question आप कह सकते हो less है लेकिन आपको इनको करके जाना है और इनके अंदर specially कौन-कौन से topic knowledge representation में बात करें तो कौन-कौन सी approaches है knowledge को represent करने के लिए predicate logic इस predicate logic topic को internally knowledge के अंदर मैं 2 star दे रहा हूं मतलब इस पूरे topic को तो मैंने single star दिया है लेकिन predicate logic को मैं double star दे रहा हूं क्योंकि logic का जो concept है यह mathematics में भी आता है और यह concept जो है artificial intelligence में भी आता है तो आपको double star का मतलब यही है कि यह topic जो है knowledge के अंदर यह छोड़के नहीं जाना और साथ की साथ हमारे पास है reasoning reasoning में हमारे पास statistical reasoning है forward and backward reasoning है यह जो main main topics है बस इनके बारे में आपको theory पता होनी चाहिए कि क्या होती है कैसे यह काम करते है that is all then planning planning के अगर हम बात करें तो overview planning क्या होती है planning graphs क्या है कौन-कौन से types है लेकिन उसके अंदर अगर हम बात करें like hierarchical goal stack planning यह जो दो methods है यह most important methods है other than all मतलब आप इनके बारे में जो है उपर-उपर से एक overview जो है वो definitely करके जाए और उसी में से ही आपको question जो है वो मिल जाएंगे then NLP NLP में यहाँ पे मारपा synthetic and semantic जो है और कई बर यहाँ पे मैं एक और जो strategy मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कई topics ऐसे हैं जैसे genetic algorithm है genetic algorithm में अगर आप proper way से पढ़े genetic algorithm तो आपको definitely बहुत time लगेगा सारे algorithms को पढ़ने में लेकिन होता कि जब एक competitive exams में नए topic को introduce करते हैं तो नए topic में कभी भी detail में question नहीं पूछते या मतलब deep में question नहीं पूछते हमेशा उपर उपर से ही question पूछते जैसे कि मैं अगर simple से example दूँ इसी बार December के exam में December 2018 के exam में अगर हम बात करें वहाँ पे big data से related DBMS में एक नए topic डाला है big data तो big data के उपर जो question आपको अगर आप ध्यान से देखो तो बहुत ही simple level के question है what is big data से related ऐसी अगर हम बात करें genetic algorithm या फिर machine learning का concept है तो इनके अंदर आपको ऐसा नहीं कि बहुत ही deep के अंदर concept मिलेंगे नहीं उन्होंने basic level का ही पूछना है क्यों क्योंकि धीरे धीरे वो deep पे जाएंगे पहले वो basic level के ही पूछेंगे लेकिन अगर हम बात करें like approach to AI heuristic यहां नहीं हम कह सकतें कि वो basic level का पूछेंगे या फिर fuzzy logic की बात करें तो fuzzy logic में हो सकता वो basic level का ना पूछे क्यों क्योंकि already वो काफी सालों से इन topics के उपर वो question पूछ रहे है तो obviously वो एक step further ही पूछेंगे difficulty level बढ़ाएंगे लेकिन यहां पे difficulty level अभी बढ़ा ही नहीं क्योंकि यह question जो है वो बहुत ज़दा आई नहीं रहे तो जब भी आएंगे वो basic level के ही question यहां पे मिलेंगे then हमारे पास multi agent के बारे में मैंने already discuss कर दिया types and properties fuzzy set मैं यहां पे already इसको star दे चुका हूँ तो यह star का funda क्या है यहां पे priority और यह मैं अपने analysis के basis पे ही guys बता रहा हूँ कि जो मैंने पूरे के पूरे subject को जितने भी question यहां पे artificial intelligence के उन सारे questions को analyze करके ही मैं यह video लेके आया हूँ और आप इस video के according अगर आप त्यारी start करेंगे तो definitely आपको बहुत ज़्यादा help में मिलेगी और आपको एक मज़ा भी आएगा कि आपको पता लगेगा कोन सा topic करना है कोन सा topic को अब थोड़ा बहुत ignore जो है वो कर सकते हो Thank you